Hello friends, welcome back to my channel. और आज की वीडियो एक इन्फॉर्मेशन रिलेटेड वीडियो है जिसमें मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि सिम्फनी कंपनी के summer cool desert air cooler के ट्रॉली को कैसे फिक्स करते हैं। ये एक छोटी सी वीडियो है और इस वीडियो को देखने के बाद आप इसे आसानी से फिक्स कर पाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो kindly subscribe to my channel, like and share this video. इस फ्रिज के अनबॉक्सिंग के बाद आपको कुछ इस तरह से castor wheels मिलती है। टोटल 5 castor wheels दी गई है इस फ्रिज के साथ। और जब आप उसे ओपन करते हैं तो ये है वो castor wheels. कुछ इस तरह से आप इसके कार्टन को भी यूज़ कर सकते हैं आप कूलर को प्लेस करने के लिए। कूलर को सबसे पहले हमें कुछ इस तरह से प्लेस करना होता है। आप उसे टिल्ट करके भी लगा सकते हैं। दो लोगों की ज़रूरत पड़ेगी आपको castor wheels को फिक्स करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्रेनेज लॉक के बारे में। ड्रेनेज लॉक लगा है जो हेल्प करता है इस कूलर के सारे वाटर को बाहर निकालने के लिए। कुछ इस तरह का लॉक होता है। आप जब प्लग को हटा देते हैं तो सारी जो वाटर इसके अंदर भरी हुई है वो बाहर निकल जाती है। और उसके बाद वापस से आप इसे सेट कर सकते हैं जब आप इसे यूज़ करना चाहते हो पानी भर के। आइए वन बाय वन हम castor wheels को फिक्स करते हैं। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे जो स्लॉट दी गई है वो टोटल 5 स्लॉट है इसे फिक्स करने के लिए। तो 5 होल्स दी गई है। आप इसे कुछ इस तरह से सेट करें, थोड़ा सा इसे रोटेट करें, उसके बाद हल्के हाथों से इसे पुश करें और वो फिक्स हो जाएगी। तो सारी castor wheels हमें वन बाय वन कुछ इस तरह से ही सेट करनी है। अब इसे ज़्यादा हार्ड प्रेस नहीं करें और उसकी ज़रूरत भी नहीं है। कुछ इस तरह से प्रेस करें। मैं कोशिश करते रहता हूं कि आप सबके साथ एक इन्फॉर्मेटिव वीडियोस ज़रूर शेयर करता रहूं। अगर आपको किसी अदर प्रोडक्ट या किसी अदर इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मैं कोशिश करूंगा उस प्रोडक्ट या इन्फॉर्मेशन के बारे में जल्द से जल्द वीडियो बनाकर आप सबके साथ शेयर करूं। और सारी castor wheels अच्छी तरह से फिक्स हो चुकी है और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये फिक्स हो जाने के बाद कैसी दिखती है। अब मैं आपको इसे रोटेट करके मूव करके दिखाऊंगा कि कैसे ये मूव होती है ईजिली। बेसिकली जब आप इसके अंदर पानी भरते हैं, ये 56 लीटर कैपेसिटी की कूलर है। आप जब 56 लीटर पानी भर देंगे तो इसकी वेट ज़्यादा हो जाती है। तो castor wheels की मदद से आप इजीली इसे मूव कर पाते हैं। फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि सिम्फनी कंपनी के 56 litre desert air cooler summer cool के castor wheels को कैसे फिक्स करते हैं। और I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और जानकारी मिली होगी एक नए इन्फॉर्मेशन के बारे में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। किसी भी क्लैरिफिकेशन के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उस कमेंट के ऊपर जल्द से जल्द रिप्लाई करूँ। So thank you so much guys for watching this video. Thank you so much.